2014 का जनवरी से लेकर 31 दिसंबर तक ये अनलिमिटेड 3D मॉडल का पूरा कलेक्शन है। इस कलेक्शन में आपको क्या क्या मिलेगा वो मैं बता देता हूँ। इस कलेक्शन में आपको 2014 YEARS में आने वाले सारे सारे मॉडल्स साथ में इसमें अपडेट होंगे। इसके अंदर आपको जनवरी से लेकर दिसंबर तक जितने भी मॉडल्स इस वेबसाइट पे, Pixelnil वेबसाइट पे जाएंगे और जो भी अपडेट होगा हमारे कलेक्शंस में, जो भी हमारे पास आएगा कलेक्शन इस YEARS के अंदर, वो सारे सारे इसके अंदर अपडेट होंगे। Pixelnil डॉट कॉम के अंदर जितने भी अपडेट होंगे, एनिमेटेड फाइल्स या फिर कोई ट्री या कोई चेयर या इंटीरियर या फिर एक्सटीरियर या फिर बेडरूम, कुछ भी हो सकता है। सारी सारी चीज़ें जो भी अपडेट आएंगी वेबसाइट के ऊपर, सारे सारे इसके अंदर फ्री में अपडेट आएंगे। ठीक है, अभी तक कितने कितने क्या क्या अपडेट हो चुके हैं आप यहाँ पर देख सकते हो। ये पूरा फोल्डर यहाँ पर ये सब अपडेट आ चुका है। इसके अंदर आप देख सकते हो animals and peoples and bed and chairs and children and decorative doors, ये सब सारी चीज़ें आ चुकी है। आप चाहो तो जो मैंने लिंक दिया था वो लिंक आप ऊपर की तरफ दे सकते हो। वो लिंक के ऊपर क्लिक करके आप इसके प्रीव्यू को देख सकते हैं। इसके अंदर आपको क्या क्या सारी चीज़ें मिलेंगी, ये सब सारी चीज़ें मैं आपको एक एक करके खोल के दिखाऊंगा तो बहुत सारी चीज़ें हो जाएंगी। इधर पे सब चीज़ों को खोल के दिखा पाना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि सब चीज़ों को एक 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 खोल के तो बहुत बड़ा वीडियो बन जाएगा हमारे लिए। अभी यहाँ पर आपको इस तरीके से फाइल मिलेगी, जैसे कि इसके अंदर आप देख सकते हो एक जिप फाइल होगा, उसका प्रीव्यू इमेज होगा। यहाँ पर देख सकते हो हर एक फाइल ऐसे रहेगी, इसके अंदर जिप फाइल होगा, उसका प्रीव्यू इमेज साथ ही साथ में आपको मिल जाया करेगा इसी तरह से। अब बोलेंगे इसको काम कैसे करेंगे, इसके ऊपर काम कैसे, यानी इसको यूज़ कैसे करेंगे आपके 3ds max के अंदर। तो इसके लिए हम लोग आपको साथ में दे रहे हैं यहाँ पर ये स्मार्ट मर्ज का फ्री स्क्रिप्ट साथ में दिया जा रहा है। आपको इसको बाय नहीं करना है। इसका जो प्राइस है, स्क्रिप्ट का भी प्राइस आप देख सकते हो, आप किसी भी कहीं पे भी जाके सर्च कर लीजिए। इसका जो स्मार्ट मर्ज का जो प्राइस जा रहा है आजकल कुछ 3000 के अराउंड इसका प्राइस है। ये आपको साथ में फ्री में दिया जा रहा है। यहाँ पर आपको इसको यूज़ कैसे करना है, यूज़ करने के लिए मैं आपको बता देता हूँ, दिखा देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो ये 3ds max मैंने रन कर दिया हूँ। जब आप इसके अंदर इंस्टॉल करने जाओगे इस चीज़ को, इस स्क्रिप्ट को, और आपको इंस्टॉल करने नहीं आता तो आप हमसे बात कर सकते हो, मुझसे बात कर सकते हो, आप मुझसे व्हाट्सएप ग्रुप पे बात कर सकते हो, आप मुझसे पूछ सकते हो कैसे इंस्टॉल करना। आपको हम लोग ऑनलाइन कनेक्ट करके भी इंस्टॉलेशन करा सकते हैं। अगर आपको करना है तो मैं आपको एक सेटअप करके दिखा देता हूँ। जैसे कि आपको ये जिप फॉर्मेट में है, आपको पहले सबसे पहले इसको एक्सट्रैक्ट करके लेना पड़ेगा। एक्सट्रैक्ट करके लेने के बाद फिर आपको कुछ इस तरह से एक्सट्रैक्ट करके एक फोल्डर आ जाया करेगा। जब ऐसे फोल्डर आ जाएगा उस फोल्डर के अंदर आप देख सकते हो ये स्क्रिप्ट फाइल मिल जाती है। इसको बस सीधा सीधा आपको अपने 3ds max के अंदर सीधा आपको इधर पे ड्रैग एंड ड्रॉप करना होगा। इंस्टॉल करना है तो इंस्टॉल पे प्रेस कीजिए, अनइंस्टॉल करना है तो अनइंस्टॉल पे प्रेस कीजिए। इंस्टॉल पे क्लिक करो तो सीधा सीधा ये इंस्टॉल हो जाया करेगा कुछ इस तरह से, और इधर पे ये ओपन हो जाया करेगा। इंस्टॉल हो जाने के बाद फिर आप देख सकते हो कि यहाँ पर मैं तो इधर पे आइकॉन आ चुका है। आपको आइकॉन अगर नहीं आता है इधर पे इस जगह पे, आप आइकॉन को कैसे ऐड करेंगे। ऐड करने के लिए आपको कहाँ जाना पड़ेगा, कस्टमाइज में जाके, यूज़र इंटरफेस में जाके आपको यहाँ से उसको ऐड करना होगा।
टूल बार में जाके आपको यहाँ से इधर पे आपको मिल जाया करेगा डी नाइन्टी फाइव डिज़ाइन, इधर पे स्मार्ट मर्ज टू करके इसको हम लोग यहाँ पर सीधा ड्रैग कर लेंगे अपने टूल बार में। आपका टूल बार यहाँ पर कोई भी टूल बार आप इस टूल बार में भी आप चाहो तो ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर भी आपका जो यहाँ पर टूल बार होता है इसमें भी ऐड कर सकते हो। जब इसको क्लिक करते हैं इस तरह से ओपन हो जाता है। ये इस तरह से ओपन हो जाने के बाद फिर आपको जगह अगर कोई भी इंपोर्ट करना अपने 3ds max के अंदर फाइल के अंदर, सीधा आप अपना प्रोजेक्ट फाइल ओपन कीजिए, उस प्रोजेक्ट फाइल में सीधा ड्रैग एंड ड्रॉप करके इंपोर्ट कर सकते हो। जैसे मैं इधर पे एक प्रोजेक्ट फाइल आपको दिखा रहा हूँ, ये देख सकते हो ये मेरा एक प्रोजेक्ट फाइल है। इस प्रोजेक्ट फाइल में मेरे को इसको रन करना है। जैसे इधर पे मेरे को एक कुछ एलिमेंट चाहिए, जैसे कि अब यहाँ से मैं एक मॉडल को इंपोर्ट करता हूँ मेरे इस फोल्डर से। आप यहाँ पर अपने चेयर्स को भी इंपोर्ट करा सकते हो, अपने एलिमेंट्स को इंपोर्ट करा सकते हो, सारे सारे मॉडल्स आप आसानी से इंपोर्ट करा सकते हो बिना TEXTURE मिसिंग के। आपको कैसे करना है वो मैं दिखा देता हूँ। आपको बस ये स्क्रिप्ट को रन करना है एक बार क्लिक करके, इस तरह से ये स्क्रिप्ट रन हो जाता है। रन हो जाने के बाद फिर आपको क्या करना है वो दिखा देता हूँ। आपको समझ लो ये चेयर चाहिए यहाँ पर आपके इंटीरियर के अंदर, सीधा आप जाके इसका चेयर का जो मैक्स फाइल है, जो मैक्स फाइल इसका किधर है, इसका मैक्स फाइल ये इधर रहा, चेयर का नाम आप सेम टू सेम देख लीजिए। इधर पे इसका जो मैक्स फाइल का जो जिप फॉर्मेट है, जिप फॉर्मेट में इसका मैक्स फाइल विथ TEXTURE के साथ में आपको मिल जाता है। आपको सीधा ड्रैग करना है यहाँ पर इसके अंदर, इस स्क्रिप्ट के अंदर ड्रैग करोगे तो आपको इसके अंदर ड्रैग करने के बाद आपको यहाँ पर ये इंपोर्ट हो जाया करेगा। जैसे मैं आपको करके दिखाता हूँ, इधर पे मैं क्लिक किया, यहाँ पर देख सकते हो इस तरह से ये प्रोसेस हुआ और यहाँ पर देख सकते हो ये इधर पे नाम लिख के आ गया है। आपको सीधा करना है मर्ज, मर्ज पे क्लिक करोगे तो आप देखोगे आपका वो जो ये फाइल है ये मर्ज होके इसके अंदर इंपोर्ट हो जाया करेगा। अब ये इंपोर्ट हुआ है कि नहीं आपको कैसे पता चलेगा, देखो यहाँ पर ये इंपोर्ट हो गया है। इधर बहुत सारे चेयर साथ में आ गई है, इसके अंदर जो आपको काम की है आप उसको रखिए, जो आपकी काम की नहीं है उसको आप निकाल दीजिए। आपको यहाँ से सीधा ये कंप्लीट सारी चीज़ें आपको मैं दिखाऊं तो कंप्लीट ये विथ TEXTURE के साथ में आ चुका है, विथ मटेरियल के साथ में आ गया, कोई भी मटेरियल मिसिंग नहीं है, सारा सारा TEXTURE वेक्सचर साथ में दिखाई दे रहा है यहाँ पर सारी चीज़ें। आपको जो काम का है वो रखिए, जो काम का नहीं है वो निकाल दीजिए यहाँ से। जैसे कि मेरे को ये चेयर चाहिए, इसको मैंने रख लिया और बाकी चीज़ों को मैंने गायब कर दिया, यानी कि इसको मेरे को नहीं चाहिए तो मैं डिलीट कर सकता हूँ यहाँ से, मेरे को किसी काम का नहीं है, मैंने इसको रख लिया। विद TEXTURE के साथ में कोई भी TEXTURE मिसिंग नहीं आया इधर पे, मैंने इसको यहाँ पर इंपोर्ट कर दिया। मेरे को जहाँ पर भी चाहिए मेरे को मेरा चेयर मैं वहाँ पर इंपोर्ट कर सकता हूँ। जैसे मेरे को यहाँ पर चाहिए इस जगह पे, तो इस जगह पे मैं इसको इंपोर्ट कर लूँगा अपने इस लोकेशन पे। अब यहाँ पर आपको दिखाऊँ तो ये चेयर यहाँ पर कितना अच्छा दिख रहा है, कैसा आउटपुट आ रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हो।
फिर TEXTURE के साथ में कोई भी TEXTURE मिसिंग नहीं आई है और काफ़ी सुंदर सा दिख रहा है ये चेयर, यहाँ पर आप देख सकते हो। ठीक है, इस तरीके से आप हर एक एलिमेंट को यहाँ से इस फोल्डर से आपको बस सिर्फ डाउनलोड करना है, डाउनलोड करके अपने पीसी में रखना है ये सब फोल्डर फाइल्स को। फिर आप सीधा इस स्क्रिप्ट के ज़रिए आसानी से इंपोर्ट कर सकते हो जो भी आपको चाहिए एलिमेंट, जो भी एलिमेंट को इंपोर्ट कराना है। भले चेयर नहीं, आप बेडरूम के बेड को भी इंपोर्ट करा सकते हो, बेड के मॉडल्स भी इंपोर्ट करा सकते हो विथ TEXTURE मटेरियल के साथ में। अगर मेरे को चाहिए कि ये बेड चाहिए यहाँ पर, तो मैं ये बेड को भी इंपोर्ट करा सकता हूँ इस जगह पे। अभी यहाँ पर देख सकते हो, मैं इसको यहाँ पर इस बेड को भी इंपोर्ट करा के दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पर मैंने इस बेड को यहाँ पर ड्रैग किया और यहाँ पर जैसे ये इंपोर्ट हो जाता है, इधर देखो दोनों ऑप्शन आ जाते हैं, इसमें कोरोना और V-Ray की फाइल भी थी साथ में, तो मेरे को V-Ray की फाइल ही चाहिए। V-Ray की फाइल ही सिलेक्ट करता हूँ और इंपोर्ट करता हूँ, मर्ज करता हूँ। यहाँ से मर्ज क्लिक किया, मर्ज करने के बाद फिर आप देख सकते हो वो जो बेड की फाइल थी, बेड का मॉडल था, यहाँ पर वो मर्ज हो जाएगा इस फाइल के अंदर। यहाँ पर देख सकते हो ये बेड की मॉडल्स यहाँ पर ये अपडेट हो चुका है। इस बेड के मॉडल को आप चेक कर सकते हो। इसके अंदर साथ ही साथ में बेड के मॉडल में आपको साथ में क्या मिलता है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर आप देखेंगे विथ TEXTURE के साथ में ये आ जाता है पूरा बेड का मॉडल, कंप्लीट सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दिख रही होगी। अब ये बोलोगे ये गोला किस लिए है, ये TEXTURE का गोला है। आप चाहो तो इस गोले को नहीं देखना चाहते हो, नहीं चाहिए आपको, आप उसको निकाल सकते हो, आपको नहीं चाहिए, किसको इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि TEXTURE आ चुका है, तो फिर TEXTURE के गोले के क्या मतलब। आपको साइड टेबल चाहिए तो साइड टेबल इसको रखना चाहते हो रख सकते हो, नहीं रखना है तो इसको हटा सकते हो। बाकी आप इसको रख लीजिए और इसको हटा दीजिए। ठीक है, ये ग्रुप में से निकल गया। फिर अब मैं इसको क्या करूँगा, सीधा मेरे को जहाँ पर भी डालना है, जिस लोकेशन पे डालना है, जिस भी जगह पे डालना है, मैं वहाँ पर इंपोर्ट कर दूँगा। जैसे कि मेरे को यहाँ बेड को चेंज करना है तो मैं यहाँ से बेड को सीधा प्लेस करके यहाँ से मैं अपने दूसरे लोकेशन पे लेके जाके रख दूँगा, कुछ इस तरह से। इस जगह पे बेड को रखने के बाद इस जगह पे वो बेड चेंज हो चुका है और ये बेड को अगर मैं दिखाऊँ आपको तो ये कुछ ऐसा कुछ दिख रहा है। अभी यहाँ पर पहले से एक बेड था तो इसकी वजह से वो बेड साथ में मिक्स हो चुका है, तो इस बेड को मुझे नहीं चाहिए, तो मेरे को पुराने बेड्स को मुझे निकालना है, तो पुराना बेड मैंने गायब कर दिया। ये मेरा अभी का लेटेस्ट अपडेट हुआ बेड आ चुका है। यहाँ पर देख सकते हो कितनी आसानी से मैंने इधर पे अपडेट कर लिया अपने बेड को, अपने बेड को चेंज कर लिया। अगर बेड काफ़ी बड़ा लग रहा है तो मैं उसको स्केल करके आराम से उसको एडजस्ट कर सकता हूँ।
देख सकते हो इस तरीके से काफ़ी आसानी से ये बेड अपडेट हो गया है इस जगह पे। यहाँ पर अपडेट हो जाने के बाद फिर ये काफ़ी अच्छे से प्लेस भी हो चुका है, यहाँ पर सारी चीज़ें आ चुकी है। कुछ इस तरीके से आप अपना पूरा पूरा इंटीरियर सजा सकते हो और काफ़ी खूबसूरत व्यू बना सकते हो। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही। Thank for watching.